हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे water image का टाइप टू शुरू करते हैं हम लोग दोस्तों। बहुत आराम से देखिएगा। मैं मान के चल रहा हूं कि टाइप वन जिसमें हमने लेटर्स किए थे, वर्ड्स किए थे, वो बहुत अच्छे से देख चुके हैं आप। एक बार हल्का सा थ्योरी फिर से बता देता हूं। जैसा कि आपको यहाँ पे जल में प्रतिबिंब नजर आ रहा है, पानी के अंदर जो है इमेज नजर आ रही है, रिफ्लेक्शन नजर आ रहा है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, जो चेहरा लेफ्ट यानी कि बाएं हैं वो अभी भी लेफ्ट में है, जो पूंछ दाएं हैं वो अभी भी दाएं हैं। ध्यान से देखेगा तो जो चीज सीधी खड़ी है वो बस उल्टी हो गई है। यानी जब भी आप water image यानी कि जल प्रतिबिंब करेंगे, सीधी चीज उल्टी हो जाएगी, लेफ्ट लेफ्ट रहेगा, राइट राइट रहेगा। ये याद रखिए दोस्तों, लेफ्ट लेफ्ट रहेगा और राइट राइट रहेगा। इमेजेस के क्वेश्चंस हम लोग यहां सॉल्व करते हैं दोस्तों। राइट में जो एरो है नीचे, वो राइट में एरो हो जाएगा ऊपर, यानी ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, ये दोनों बच गए मेरे। जो चीज ऐसे पड़ी है वो ऐसे ही रहनी चाहिए, सीधी खड़ी नहीं हो जानी चाहिए। काम खत्म हो गया भाई। आप जो चीज लेटी हुई है वो लेटी ही रहेगी, ये सीधा कैसे हो जाएगा जरा सोचिए, ठीक है ना। और क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं, बहुत ध्यान से देखेगा। मुझे निकालना है जल प्रतिबिंब यानी कि water image. जो सर्कल सफेद ऊपर है वो सब में नीचे चला गया। जो लेफ्ट में त्रिकोण कतली बना हुआ है, त्रिकोण नहीं कह सकते इसे, कतली कह सकते हैं, रोम्बस कह सकते हैं, वो सभी में लेफ्ट में बना हुआ है। अब सारा खेल इस बात पर है, जो ये एरो लेफ्ट की तरफ है वो राइट में तो नहीं जाएगा, काम खत्म हो गया हमारा। अब ध्यान से देखिएगा, सफेद पोर्शन नीचे है राइट में, सफेद पोर्शन ऊपर चला जाएगा राइट में, सफेद पोर्शन ऊपर चला जाएगा राइट में। क्या ये बात समझ आ रही है? यही आंसर बचा मेरा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, मैं एक एक बात समझाता जा रहा हूं, मेरे शब्दों पे और मेरे पेन जो मैं चला रहा हूं उस पे एक एक बात पे ध्यान दीजिएगा। देखिएगा, ये राइट में खुला है तो राइट में ही खुला रहेगा, नीचे है तो ऊपर हो जाएगा। ये खत्म हो गया, खत्म हो गया। देखिएगा, जो नीचे है राइट में खुला, वो राइट में खुला रहना चाहिए नीचे की तरफ। काम खत्म हो गई बात। अब इन दोनों में देख, जो ये राइट में पड़ा है, दाएं पड़ा है, वो बाएं नहीं आ सकता। ये मेरा आंसर हो गया। देखिएगा, जो सर्कल यानी कि गोला नीचे है वो ऊपर आ जाएगा, खत्म हो गई बात। जो त्रिकोण ऊपर देख रहा है वो नीचे देखना चाहिए, खत्म हो गई बात, है कि नहीं? सिंपल तरीके से मैं कर रहा हूं, जितना सिंपल, जितना आसान हो सकता है उतना आसान हम कोशिश कर रहे हैं आप लोगों के लिए। देखिएगा।
मुझे चाहिए राइट में, दाईं साइड में एक सर्कल जो ऊपर है वो नीचे हो जाएगा, जो सर्कल ऊपर है वो नीचे हो जाएगा। अब ये दोनों बच जाते हैं मेरे पास, ठीक है ना। ये जो गोलाई वाला भाग है ऊपर है, गोलाई वाला भाग नीचे आना चाहिए, खत्म हो गया, यही आंसर बच गया मेरा, है कि नहीं। ध्यान से देखेगा, एक्स मेरा लेफ्ट यानी कि बाईं है, दाईं और तो नहीं आएगा। काला पोर्शन नीचे है, नीचे नहीं रह जाएगा। इन दोनों में देखते हैं हम, ये जेड नुमा आकार जो है फिर से जेड नुमा नहीं रहेगा, ये आंसर हो जाएगा मेरा। ध्यान से देखेगा, आ, ऐसे कहूं मैं, जो दाईं तरफ ऊपर है वो दाईं यानी राइट साइड में नीचे होगा, ये तो खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया। ऐसे देखा जाए तो ऊपर की साइड गोला है जो नीचे की साइड आना चाहिए, ये तो नहीं होगा। क्या ये बात समझ आ रही है? आया ना? एक चीज और भी है, जो सर्कल लेफ्ट साइड में है वो राइट साइड नहीं खिसक जाएगा, वैसे भी गलत हो गया। बहुत ध्यान से देखना है आपको, बहुत ध्यान से। ये एस नुमा आकार इस नुमा आकार नहीं बनेगा, ये भरा हुआ पोर्शन नीचे है, नीचे नहीं रहेगा। अब देखेगा हमें, राइट में ऊपर की तरफ है तो राइट में ही ऊपर की तरफ होगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा, है कि नहीं? मैं एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझा रहा हूं दोस्तों, आपको जहां नहीं समझ आएगा मैं बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बता रहा हूं। आपको ध्यान रखना है, लेफ्ट लेफ्ट में रहेगा, राइट राइट में रहेगा, बायां बायां रहेगा, दायां दायां रहेगा। ऊपर जो जा रही है चीज वो नीचे चली जाएगी, जो नीचे जा रही है वो ऊपर चली जाएगी। ध्यान से देखेगा, ये दो खाली पोर्शन लेफ्ट यानी कि बाएं में नीचे है तो अब ऊपर होने चाहिए, ये तो खत्म हो गई। अब देखते हैं ये दो खड़े पोर्शन राइट यानी दाएं में नीचे हैं, दाएं में ऊपर आना चाहिए, दाएं में नीचे है, दाएं में ऊपर आना चाहिए, ये भी खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया, बचा क्या? दाएं में ऊपर, है या नहीं? चलिए आगे।
देखिएगा राइट में काला नीचे, तो अब राइट में काला ऊपर आएगा, ये तो काम ही खत्म हो गया, ये भी काम खत्म हो गया। अब देखिएगा ये लाइन से टच हुआ दाईं, लाइन से टच करता हुआ, ये जो ट्रायंगल त्रिकोण है लाइन से टच करता हुआ दाएँ हैं, ये तो नहीं हो पाएगा, लाइन से टच करता हुआ दाएँ हैं। ये एरो जो राइट में बना हुआ है तीर का निशान, वो लेफ्ट में तो नहीं आ जाएगा, काम खत्म हो गया हमारा। अब इन दोनों में डिफरेंस देखेगा, जो ये सी का पोर्शन लेफ्ट में खुला है वो लेफ्ट में ही रहना चाहिए था, ये मेरा आंसर हो जाएगा। देखिएगा जो ये भरा हुआ पोर्शन ऊपर है, अब भरा हुआ नीचे होना चाहिए। अब इन दोनों में ध्यान से देखना है हमें, ये आपको सीधे सीधे लाइंस यहाँ नजर आ रही हैं, ये सीधे सीधे लाइंस यहाँ नजर आ रही हैं। यहाँ पे अगर आप गौर से देखें तो अंदर भी त्रिकोण नुमा है, ये आंसर हो जाएगा, ये सिंगल लाइंस हैं, ये खत्म हो जाएँगी। क्या ये बात समझ आ रही है? दूसरा, यहाँ भी ये त्रिकोण नुमा है और ये यहाँ पे भी त्रिकोण नुमा है, क्या ये बात समझ आ रही है? समझना पूरे अच्छे से। ऊपर की तरफ तीन है तो नीचे की तरफ तीन हो जाएँगे, इन दोनों में हो जाएँगे। दाईं साइड छह हैं, दानी दाईं साइड छह होने चाहिए, खत्म हो गई ना बात। चीजों को समझिए आप, जो राइट है वो राइट रहेगा, जो लेफ्ट है वो लेफ्ट रहेगा। देखिएगा जो ये अर्ध चंद्रमा हाफ मून वो ऊपर की तरफ है, अब नीचे की तरफ आना चाहिए। दोनों व्हाइट हैं, ब्लैक तो नहीं हो जाना चाहिए। इधर देखेगा राइट में काला नीचे, अब राइट में काला ऊपर आना चाहिए, आ रहा है। इन दोनों में देख लेते हैं, राइट में सफेद नीचे, अब राइट में सफेद ऊपर आना चाहिए, काम ही खत्म हो गया। आराम से एक एक क्वेश्चन को देखेगा आप लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट, एक एक नंबर के दो दो नंबर का एक एक क्वेश्चन, यानी एक क्वेश्चन एग्जाम में फिक्स आने वाला है आपके। ध्यान से देखेगा।
ये और ये तो सेम नजर आ रहा है, क्या ये सेम रहेगा? अभी चेक कर लेते हैं दोस्तों। मेरा नीचे वाला पोर्शन लेफ्ट में है, अब ऊपर वाला पोर्शन लेफ्ट में होना चाहिए, ये तो काम खत्म हो गया, ये भी काम खत्म हो गया। इन दोनों में देख लेते हैं दोस्तों कहाँ डिफरेंस है। राइट साइड में ऊपर है तो अब राइट साइड में नीचे होना चाहिए, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, अगर मैं ध्यान से देखूं जो त्रिकोण सीधा खड़ा है वो उल्टा होना चाहिए, ये तो मेरा आंसर ही गलत हो गया। अब देखिएगा लेफ्ट साइड में, ध्यान से देखिएगा, लेफ्ट साइड में काला पोर्शन ऊपर है, लेफ्ट साइड में काला पोर्शन नीचे जाना चाहिए, लेफ्ट साइड में काला पोर्शन नीचे जाना चाहिए, यही मेरा आंसर हो गया। जो लेफ्ट है वो लेफ्ट रहे, जो राइट है वो राइट रहे, ये बहुत छोटी सी बात है। ध्यान से देखिएगा, ये राइट में है अगर सर्कल तो राइट में ही रहना चाहिए, काम खत्म हो गया। नीचे की तरफ है ऊपर होना चाहिए, राइट में है सर्कल लेफ्ट में नहीं जाना चाहिए। क्या ये बात समझ आ गई? एक सर्कल से हमने एलिमिनेट कर दिए सारे आंसर। आराम से देखिए दोस्तों, मुझे लगता है कि अभी आपको धीरे-धीरे कॉन्फिडेंस आ रहा होगा। तो मेरा सिर्फ इतना सा कहना है आप लोगों से, आप जब मैं क्वेश्चन आ रहा है आपने पॉज कर दिया, आप अपने अनुसार आंसर देखिए। जो मैं लाइन बोल रहा हूं ना, उस बोलने वाली बात पे हमेशा ध्यान रखिए मैं क्या बोल रहा हूं। अब देखिएगा, मेरा ये ट्रायंगल यानी त्रिकोण उल्टा है, अभी सीधा हो जाएगा, ये तो काम ही खत्म हो गया, ये भी काम खत्म हो गया। इन दोनों में देख लेते हैं, जो ये लेफ्ट में बाहर निकला है राइट में नहीं जाएगा, ये भी काम खत्म हो गया, पहला मेरा आंसर हो गया। देखिएगा, अगर मैं ऐसे समझूं कि लेफ्ट में मेरा जो सफेद वाला पार्ट है वो लेफ्ट में ही रहना चाहिए, लेफ्ट में ही रहना चाहिए, काला नीचे की तरफ है, अगर आप मेरी बात को समझें, काला नीचे की तरफ है तो काला ऊपर की तरफ रहना चाहिए, काला ऊपर की तरफ रहना चाहिए, यही मेरा आंसर है। जो नीचे है वो ऊपर हो जाएगा, जो ऊपर है वो नीचे हो जाएगा, सिंपल। देखेगा प्लस लेफ्ट में है, प्लस राइट में नहीं जाएगा, क्रॉस नहीं बन जाएगा। इन दोनों में ही हमें डिफरेंस देखना है। इन दोनों में डिफरेंस देखना है अगर, तो पहले ये देख लिया जाए इन दोनों में डिफरेंस है कहां। आ, वैसे तो हल्का सा ये सफेद नजर आ रहा है और ये हल्का सा सफेद नीचे नहीं हो जाएगा, ये इधर ही रहेगा, मतलब ये मेरा आंसर हो गया। ध्यान से देखेगा, ये सफेद जो ऐसे सीधे में नजर आ रहा है वो वापस सीधे में रहेगा, इधर नहीं रहेगा। क्या ये बात समझ आ रही है? ये मेरा आंसर हो जाएगा। बहुत ध्यान से देखेगा दोस्तों, जो ये नीचे ऐसा है और ऊपर ऐसा है, अब उल्टा हो जाएगा, अब नीचे ऐसा हो जाएगा और ऊपर ऐसा हो जाएगा। देखिए जरा, ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। नीचे की तरफ राइट है, अब ऊपर की तरफ राइट हो जाएगा, ये भी खत्म हो गया, यही आंसर बच गया। देखेगा जो काला वाला पोर्शन राइट में है नीचे नहीं आएगा, नीचे नहीं आएगा, नीचे नहीं आएगा, राइट का राइट में ही रह जाएगा। ये बहुत जरूरी है क्योंकि लेफ्ट मेरा राइट नहीं बनता, राइट मेरा लेफ्ट नहीं बनता। ये जल प्रतिबिंब है, water image है, जो राइट है वो राइट ही रहेगा। और देखिए दोस्तों, water image बनानी है हमें। काला वाला नीचे है, काला वाला ऊपर रहेगा, लेकिन लेफ्ट में, काला ऊपर लेफ्ट में, काला ऊपर लेफ्ट में। अब देखते हैं दोस्तों इन दोनों में डिफरेंस का। इधर अगर हम देखें तो डिफरेंस आपको नजर आएगा, इसी काले के साथ वाला पोर्शन लाइनदार है, काले के साथ वाला पोर्शन लाइनदार है, ये राइट हो जाएगा, है कि नहीं? हमें इसकी प्रॉपर्टीज में ज्यादा फेरबदल नहीं करना है, जो ऊपर है वो नीचे हो जाएगा, बस इतना ही काम करना। देखिएगा ये ऐसे समझे हम, नीचे सिंगल सिंगल लाइन आ रही है तो अब ऊपर आएंगी राइट में, ये तो खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया, ये दोनों बच गए साहब। अब इन दोनों में डिफरेंस देख लेते हैं दोस्तों। अगर आपको डिफरेंस नजर आ रहा है, ये और ये सेम है, ये और ये वाला ही देखना है हमें, है ना। ऊपर अगर ऐसे चल रही है तो अब ये जब उल्टी हो जाएगी तो नीचे ऐसे चलनी चाहिए, नीचे ऐसे चलनी चाहिए। ये गलत हो गया, ये राइट हो गया। आखिरी क्वेश्चन दोस्तों, आखिरी, बिल्कुल आखिरी और बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। water image है तो एज इट इज तो नहीं रहेगा, ये भी समझ आ रहा है आपको। अब इसमें इमेज को ही समझ लें, हमारा काम बन जाएगा। जो चीज राइट में देख रही है वो राइट में देखेंगी, लेफ्ट में तो नहीं देख पाएंगी।
ये सीधी लाइन लेफ्ट में है, ये सीधी लाइन लेफ्ट में रहेंगी, ऐसे नहीं बन जाएंगी। ये मेरा आंसर। तो आपने देखा दोस्तों किस तरीके से हमने जल प्रतिबिंब यानी water image के क्वेश्चंस इमेजेस वाले किए। बस मैं यही चाह रहा हूं दोस्तों, मैंने आपको एक एक क्वेश्चन और क्वेश्चन से पहले मैंने थ्योरी बताया कि भैया लेफ्ट वाला लेफ्ट में रहे, राइट वाला राइट में रहे, ऊपर वाली चीज नीचे आ जाए, बस इतना ही काम करना है, जो नीचे है वो ऊपर आ जाए। तो आप इस तरह के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ रहे हैं दो नंबर के, दस से पंद्रह सेकंड में आपको करना ही करना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आए तो मिस नहीं करना है। धन्यवाद।